हलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे What is Oxymoron? Oxymoron in English Literature है क्या? तो आई यो देखते हैं ये एक figure और speech है ये एक literary device भी है इसका जो term है Oxymoron जो शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर Greek के उनसे मिलकर ये बना है जो आदा शब्द है शुरुगाद को Oxy उसका बनता है Oxus Greek word इसका मतलब होता है sharp और Moros जो Greek word है इसका मतलब होता है foolish या dull अगर हम दोनों को मिला के जो meaning निकलता है जो अर्थ निकलता है वो है आपका sharply dull आप देख सकते हैं कि आपने आप में ही जो Oxymoron word है वो कहरा आपने आपको ये एक figure of speech है और इसमें क्या होता है कि दो words आपस में pair करते हैं और opposing होते हैं वो आपस में एक दूसरे के oppose होते हैं एक साथ आते हैं और oppose होते हैं means contradictory होते हैं विरोधाभास होता है उनके अंदर तो आईए इसे examples ही समझते हैं Virtual Reality Controlled chaos Silent scream Terribly good Wise fool आप पहला example देखेंगे Virtual Reality Virtual Reality दोनों ही आपस में एक opposing word है contradictory word है कैसे आप जब Virtual का मतलब होता है मानके चले जो आप game खिलते हैं PUBG अपने computer पे हैं वो PUBG के अंदर जो आपको जो कुछ दिखाई दे रहा है उस game के अंदर वो पूरी तरीके से Virtual है वो Reality नहीं है उसका Reality सो कोई संबंद नहीं है मार Reality जो दूसरा word है इसमें जैसे कि आपने स्कूल के अंदर क्रिक्ट खिलते हैं तो एक real game है वो PUBG के comparison तो Virtual और Reality जाब दो एक साथ इस्तमाल हुए हैं और ये एक oxymoron का example है ऐसे controlled chaos कोई भी chaos controlled कैसे हो सकता है Silent scream आप silently scream कैसे कर सकते हैं तो दो वर्ड एक साथ जो opposing होते हैं contradictory होते हैं विरोधभास करते हैं एक साथ तो वो oxymoron के लाता है Alexander Pope ने Assies of Criticism work लिगा उसके अंदर से एक छोटा टोकडा मैंने लिया हैं पर The bookful blockhead ignorantly read With loads of learned lumber in his head With his own tongue still edifies his ears And always listening to himself appears तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर एक word है पहली लाइन में है Bookful और दूसरा word blockhead Bookful means ग्यान Blockhead means जिसका दमाग बलको समझ मिन सकता है तो यह दोनों एक साथ इस्तमाल करें जो के अपने आमे हुगजी मरोन है यह दोनों ही opposing word है एक दूसरे से Romeo and Juliet William Shakespeare ने 1597 में लिखा उसमें से एक छोटा टुकला है Why then, O brawling love, O loving hate O anything, of nothing first create तो इसमें एक word है O loving hate यह sentence आपका Loving और hate यह oxymoron है क्योंके दोनों ही word एक दूसरे के opposition में है तो यह था आपका oxymoron figure of speech, I hope it will help you to understand Thank you